आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले एक अपील। देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवाओं से आग्रह है कि टीका जरूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक ना हो घर से बाहर ना निकलें और सुरक्षा के इन तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें और हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। और अब समाचार सुनिए। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के स्थापना दिवस कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। प्रदेश में लोकसभा की एक और विधानसभा की तीन सीटों पर होने वाले उपचुनावों में पचपन उम्मीदवार मैदान में, छह नामांकन निरस्त हुए। देश में अब तक पंचानवे करोड़ से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए, राज्य में भी आंकड़ा साढ़े छह करोड़ के पार। और प्रथम सब जूनियर बालक अकादमी नेशनल हॉकी चैंपियनशिप में सेमीफाइनल मुकाबले आज। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से 28वें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के स्थापना दिवस कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। गृहमंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष भी इस अवसर पर उपस्थित रहेंगे। आयोग की स्थापना मानवाधिकार संवर्धन और संरक्षण के उद्देश्य से 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को की गई थी। यह आयोग किसी भी प्रकार के मानवाधिकार उल्लंघन का संज्ञान लेता है और इन मामलों में जांच पड़ताल किया करता है। ये सरकारी प्राधिकरणों को पीड़ित लोगों के लिए समुचित मुआवजे का भुगतान और दोषी लोक सेवकों के खिलाफ कानूनी उपायों की भी अनुशंसा करता है। प्रदेश में लोकसभा की एक तथा विधानसभा की तीन सीटों पर होने वाले उपचुनावों में नामांकन पत्रों की जांच के दौरान इकसठ उम्मीदवारों में से छह प्रत्याशियों के नामांकन पत्र विधिमान्य नहीं पाए जाने पर निरस्त किए गए हैं। अब कुल पचपन उम्मीदवार मैदान में हैं। नाम वापस लेने की अंतिम तिथि तेरह अक्टूबर है। अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी राजेश कुमार कौल ने बताया कि खंडवा संसदीय क्षेत्र से सत्रह उम्मीदवारों ने अपने नाम निर्देशन पत्र दाखिल किए थे। इनमें से एक उम्मीदवार का नामांकन निरस्त किया गया है। इसी तरह सतना जिले के विधानसभा क्षेत्र रैगांव सीट से 24 उम्मीदवारों की तरफ से 28 नाम निर्देशन पत्र दाखिल किए गए थे। इनमें पांच अभ्यर्थियों के नाम निर्देशन पत्र विधिमान्य नहीं होने से निरस्त किए गए। वहीं निवाड़ी जिले की पृथ्वीपुर विधानसभा सीट से सभी ग्यारह तथा अलीराजपुर जिले की जोबट विधानसभा सीट से सभी नौ उम्मीदवारों के नाम निर्देशन पत्र विधिमान्य पाए गए हैं।
प्रदेश में अप्रैल 2022 से प्रारंभ होने वाले शिक्षण सत्र के प्रथम चरण में कक्षा एक से बारहवीं तक की शिक्षण व्यवस्था वाले 350 सीएम राइज स्कूल प्रारंभ होंगे। इसके लिए आवश्यक बजट की व्यवस्था भी कर ली गई है। भोपाल के रशीदिया विद्यालय को मॉडल सीएम राइज स्कूल के रूप में विकसित किया गया है। उल्लेखनीय है कि प्रदेश में 9200 सुविधायुक्त सीएम राइज स्कूल प्रारंभ किए जाने हैं। प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में 25 से 30 किलोमीटर की परिधि में इनकी व्यवस्था होगी। इन स्कूलों में एक ही शिक्षण परिसर में केजी से लेकर बारहवीं तक की कक्षाओं के बच्चे पढ़ सकेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल सीएम राइज स्कूल योजना के अंतर्गत प्रारंभ की गई गतिविधियों की समीक्षा करते हुए कहा कि सीएम राइज स्कूल एक महत्वाकांक्षी योजना है। इसके क्रियान्वयन के लिए योग्य शिक्षकों का चयन किया जा रहा है। भोपाल जिले में चार लाख नागरिकों ने समय निकल जाने के बावजूद कोरोना रोधी वैक्सीन का दूसरा टीका नहीं लगवाया है। भोपाल में प्रथम डोज उन्नीस लाख बहत्तर हजार से अधिक नागरिकों को लगाया जा चुका है, जबकि दूसरा डोज लगभग दस लाख अस्सी हजार नागरिकों को ही लगा है और चार लाख पैंसठ हजार से अधिक ऐसे नागरिक हैं जिन्होंने समय पूर्ण होने पर भी अपना सेकेंड डोज नहीं लगवाया है। ये जानकारी संपूर्ण टीकाकरण के लिए कल कलेक्ट्रेट में संपन्न हुई बैठक में दी गई। बैठक में एडीएम संदीप केरकटा ने कहा कि भोपाल में दूसरे डोज के पात्र नागरिकों के टीकाकरण के लिए अभियान चलाया जाएगा। इसके अंतर्गत भोपाल के सभी पिचासी वार्ड कार्यालय और समस्त एसडीएम द्वारा प्रतिदिन लगभग 200 नागरिकों को वैक्सीन लगवाने के लिए सूचित किया जाएगा। समाचारों में अब वक्त हो चला है एक छोटे से अंतराल का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
एक बार फिर आप सभी का समाचारों में स्वागत है। देश में अब तक पंचानवे करोड़ बयासी लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। इनमें अड़सठ करोड़ इकसठ लाख से अधिक पहली डोज और सत्ताईस करोड़ इक्कीस लाख से अधिक दूसरी डोज शामिल है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि कल उनसठ लाख बासठ हजार से अधिक टीके लगाए गए। इधर प्रदेश में कल एक लाख संतानवे हजार आठ सौ इक्यानवे लोगों का टीकाकरण किया गया। इन्हें मिलाकर राज्य में अब तक वैक्सीन के छह करोड़ चौवन लाख चालीस हजार नौ सौ चौहत्तर डोज लगाई जा चुकी हैं। प्रदेश में बीते 24 घंटों में कोरोना के 14 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 14 मरीज संक्रमण मुक्त होकर अपने घर भी पहुंचे हैं। नए मरीजों में भोपाल से पांच, सागर के तीन, जबलपुर के दो तथा छतरपुर, धार, इंदौर और झाबुआ के एक एक व्यक्ति शामिल हैं। वहीं राज्य में आज कोरोना से किसी भी व्यक्ति की मौत नहीं हुई है और अब यहां सक्रिय प्रकरणों की संख्या 103 रह गई है। भोपाल में खेली जा रही प्रथम सब जूनियर बालक अकादमी नेशनल हॉकी चैंपियनशिप 2021 में आज सेमीफाइनल मुकाबले खेले जाएंगे। पहला मुकाबला साई सेंटर ग्राम गोरा के टर्फ मैदान पर Odisha Tata Naval hockey high performance centre और round glass Punjab hockey club अकादमी के बीच खेला जाएगा।
वहीं मध्य प्रदेश हॉकी अकादमी और एसजीपीसी हॉकी अकादमी के बीच चैंपियनशिप का दूसरा सेमीफाइनल खेला जाएगा। आईपीएल क्रिकेट में शारजाह में कोलकाता नाइट राइडर्स ने कल रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को चार विकेट से हराकर दूसरे क्वालिफायर में प्रवेश किया। कोलकाता नाइट राइडर्स का अब दूसरे क्वालिफायर में शारजाह में बुधवार को दिल्ली कैपिटल्स से मुकाबला होगा। इस मैच के विजेता का मुकाबला फाइनल में शुक्रवार को दुबई में चेन्नई सुपर किंग्स के साथ होगा। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षिप्त में। नवरात्रि के अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चौदह अक्टूबर को प्रदेश की 40 लाख लाडली लक्ष्मियों से संवाद करेंगे। ये जानकारी नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने दी। खंडवा रेलवे स्टेशन पर आरपीएफ पुलिस ने महानगरी एक्सप्रेस ट्रेन से तीन करोड़ बीस लाख रुपए के साथ दो युवकों को गिरफ़्तार किया है। आगरमालवा ज़िले के ग्राम गुदरावन में इन दिनों संतरे की ग्रेडिंग, सॉर्टिंग और वैक्सिंग का कार्य किया जा रहा है। मंदसौर में कल आज़ादी का अमृत महोत्सव के अवसर पर विधिक साक्षरता शिविर और मेले का आयोजन किया गया। ग्वालियर ज़िले में खाद वितरण व्यवस्था की विशेष निगरानी रखी जा रही है, जिससे ज़िले के किसानों को खाद मिलने में कोई दिक्कत न हो। कटनी में कल स्वच्छता सर्वेक्षण अभियान 2021 का शुभारंभ किया गया। पन्ना ज़िले की उपजेल पवई की दीवार फांदकर तीन कैदी फरार हो गए, जिसमें एक कैदी को पुलिस ने पकड़ लिया है, जबकि दो अभी भी फरार हैं। सतना के विधानसभा क्षेत्र रैगांव के उपचुनाव में मतदान दलों के अधिकारियों और कर्मचारियों को आज से प्रथम चक्र का प्रशिक्षण दिया जाएगा। जिला अस्पताल नीमच में भर्ती मरीजों से कल स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने मोबाइल पर संवाद किया। क्रूज ड्रग मामले में गिरफ़्तार अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की जमानत याचिका पर कल सुनवाई होगी। और भाजपा महिला मोर्चा आज राजमाता विजय राजे सिंधिया की जयंती प्रदेश भर में सेवा दिवस के रूप में मनाएगा। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के स्थापना दिवस कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। प्रदेश में लोकसभा की एक और विधानसभा की तीन सीटों पर होने वाले उपचुनावों में पचपन उम्मीदवार मैदान में छह नामांकन निरस्त हुए। देश में अब तक पंचानवे करोड़ से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए। राज्य में भी आंकड़ा साढ़े छह करोड़ के पार। और प्रथम सब जूनियर बालक अकादमी नेशनल हॉकी चैंपियनशिप में सेमीफाइनल मुकाबले आज। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।